पंजाब कांग्रेस के सीनियर नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री सुखजिंदर सिंह रंधावा इस वक्त हमारे साथ हैं। रंधावा साहब, सबसे पहले अगर हम बात करें, आम आदमी पार्टी की सरकार को लगभग आठ से नौ महीने का समय हो गया है। अगर हम इनकी पूरे कार्यशैली को देखें, किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, जब भी उनकी बात कोई चलती है तो वो कहते हैं कि अभी तो हमें टाइम ही नहीं मिला। अगर नौ महीने में भी टाइम नहीं मिला तो कब मिलेगा? अगर बच्चा एक महीने में बैठने की कोशिश नहीं करेगा तो वो तो फिर सारी उम्र उसकी, इसका मतलब स्पाइन ही खराब है, बैठ नहीं सकता। तो ये गवर्नमेंट जो है, ये मेरा ख्याल है कि आप कुल मिलाकर आप ही पंजाब में देख लें क्या हालात है, क्या पंजाब में अनसर्टनिटी चल रही है, किसी को किसी के ऊपर भरोसा नहीं है। तो मोर ओवर के देखिए कि ईडी है, एनआईए है, सीबीआई है, विजिलेंस है, तीन डिपार्टमेंट पूरे पंजाब में खलबली मचाई हुई है। जब देखो बिल्डर्स के ऊपर रेड, जब देखो कोई शॉप्स हैं, ज्वेलर्स हैं, उनके ऊपर रेड, कोई अच्छा घराना है, इंडस्ट्रियलिस्ट है उसके ऊपर, कोई पॉलिटिशियन है उसके ऊपर है, कोई और है तो कांग्रेस का है उसके ऊपर विजिलेंस का है। तो पंजाब का एक माहौल ऐसा टेरर पैदा कर दिया है कि पंजाब में ना तो इन्वेस्टमेंट आएगी तो ना ही अच्छा आदमी पंजाब में रहने की कोशिश करेगा।
नहीं, लेकिन रंधावा साहब, आप कह रहे हैं कि लगातार रेड्स है वो हो रही है, लेकिन अगर आम आदमी पार्टी की माने तो उनका कहना है कि जो करप्शन पहले हुई थी उनको उनके ऊपर नकेल कसी जा रही है। पुराने पुराने जितने भी चार्जेस हैं जो मंत्रियों को, जिनके ऊपर ईडी की रेड पड़ी है या फिर विजिलेंस की रेड पड़ी है, तमाम लोगों के ऊपर है, इल्जाम थे, उसको ट्रांसपेरेंसी के साथ देखा जा रहा है।
पॉलिटिकल आदमियों को तो करना चाहिए सारा, इन्होंने बिजनेस जो है वो भी बंद कर दिया है। कौन सा, तो मैं पॉलिटिकल आदमी की तो मैंने की नहीं बात, मैंने मैंने तो उनमें पॉलिटिकल आदमियों का तो मैंने नाम ही नहीं लिया, आपने लिया है। तो मेरा ख्याल आप बात को गोलमोल करना चाहते हैं कि आपका भी मंशा नहीं है कि पंजाब की बात की जाए, ठीक है ना। आप पॉलिटिकल आदमी की बजाय ये जो बैठे हैं बिल्डर्स हैं, ये चोर हैं, पंजाब में इन्वेस्टमेंट ही लेकर आते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो चोर हैं, वो पंजाब में इन्वेस्टमेंट लेकर आए हैं। तो उनकी बात मैं कर रहा हूं, ना कि मैं पॉलिटिकल आदमी का, मैंने तो पॉलिटिकल आदमी का नाम ही नहीं लिया आपसे, तो आपने ले लिया। तो पहले बात समझकर फिर बात करनी चाहिए। तो मैं वो बात कर रहा हूं कि अगर ऐसा चलेगा, अगर कोई ये कहे, चलो आप पॉलिटिकल आदमियों के ऊपर भी आ जाते हैं, अगर कोई गवर्नमेंट ये चाहती है कि पंजाबियों की आर्म ट्विस्ट करके या रेड करके इनको दबाया जा सकता है, ये दोनों सरकारों की बहुत बड़ी भूल है।
पंजाबी जो है काले पानी से नहीं डरे। आज़ादी में सबसे ज्यादा इन्होंने काम किया, आतंकवाद में सबसे ज्यादा पंजाब ने काम किया, पंजाब पुलिस ने काम किया। अब पंजाब की डेवलपमेंट को अगर इन बातों से रोका जाएगा तो पूरा पंजाब का नहीं पूरे हिंदुस्तान का नुकसान होगा। पंजाब हमारा हिंदुस्तान की बैकबोन है, तो इसलिए बैकबोन को नहीं तोड़ना चाहिए। और चीफ मिनिस्टर साहब को भी कृपा करके गुजरात में जो भाषण दे रहे हैं कि पंजाब मॉडल हम करेंगे, पंजाब मॉडल क्या है? वहां जो बोल रहे हैं खाली पंजाब मॉडल देख लेना था, जो वो बातें कर रहे थे पंजाब में लॉ एंड ऑर्डर कहाँ है, लॉ एंड ऑर्डर की बात वहां उन्होंने की। कहते हैं इतनी इतनी खड्डे पड़े हैं गुजरात में। और भाई पहले पंजाब का तो कुछ कर लो, गुजरात तो बाद में जाएंगे। हम गुजरात के चीफ मिनिस्टर नहीं हैं, पंजाब के हैं। वहां जहाँ करो डंडे बरस रहे हैं किसानों के ऊपर, हर जगह स्ट्राइक चल रही है, तो आप कह रहे हो कि पंजाब तो बहुत बढ़िया है, पंजाब तो ऐसे हो गया। आपका फाइनेंस मिनिस्टर कह रहा है कि हमें आरडीएफ नहीं दे रहे, हमारे हमारा फाइनेंस रुक जाएगा। उनकी और आरडीएफ की और फाइनेंस मिनिस्टर की, और अगर इनकी रिपोर्ट पढ़ी जाए फाइनेंस डिपार्टमेंट की, दोनों का ही कंपैरिजन कर दो कि फाइनेंस डिपार्टमेंट गलत है जिनके वो मंत्री हैं, तो जहां मंत्री जी गलत है हरपाल, दोनों का देखना चाहिए कोऑर्डिनेशन की बात क्या है।
कोऑर्डिनेशन की बात। अच्छा रंधावा साहब, आपने एक बात की कि बार बार है गुजरात जाकर है पंजाब मॉडल की बात कर रहे हैं, लेकिन अगर हम बात करें भगवंत मान की जो मुख्यमंत्री है, उनका कहना है कि जो पंजाब में लगातार सात आठ महीनों में जो उन्होंने काम किया है, चाहे बिजली देने की बात की हो, वो आम लोगों तक पहुंचाई जा रही है, या फिर कंट्रैक्चुअल जो एम्प्लॉयज है उनको पक्का करने की बात हो। लेकिन उसके साथ एक अहम बात जो बार बार वो कह रहे हैं कि गुजरात की इस पूरी रेस में कांग्रेस है वो कहीं नहीं है। किस तरह से
मेरी बात सुनो, वो फिर हिमाचल की भी बात कर ले, वहां क्यों नहीं कहता कि वहां कांग्रेस कहीं नहीं है? इनको पता चलेगा जब रिजल्ट आएगा। जो जुमलेबाजी और जो कल बोल कर आए हैं उनको देखो कि पंजाब में क्या। मैं एक बात आप मैं कहता हूं, आपको नहीं पता कि चन्नी गवर्नमेंट थी जब, तो ये बिजली का तो उस टाइम ही कर दिया था, तीन महीने में नहीं हुआ जो हम कर गए, अगर कर देते तो इनके पास तो है नहीं, हमारा ही एजेंडा उठाकर इन्होंने वही लागू किया है। पंजाब में जो डिफॉल्टर थे उनका पंद्रह सौ करोड़ किसने पास किया, माफ किया? कांग्रेस की गवर्नमेंट ने किया। किसने सबसे पहले स्टार्ट किया कि जो कॉन्ट्रैक्ट के एम्प्लॉयज हैं उनको किया जाएगा। ये ठीक है कि हमारा फाइनेंस डिपार्टमेंट उस टाइम अगर कर देता, वो गलती है फाइनेंस डिपार्टमेंट की, उन्होंने किया नहीं, तो भगवंत मान को यही भी ये भी मौका ना मिलता ये बात करने का। ये ये जितने काम है आप देख लेना, आरटीआई मंगवाइए, उनमें से देखिए कि चन्नी गवर्नमेंट की टाइम में कितने ये काम किए, किसने कहा था कि सात किलोवाट तक जो है वो बिजली के बिल जीरो बिलिंग आएगी। छह सौ यूनिट किसने किया? तीन सौ तो पहले ही था, तीन सौ तो आप पहले था, इन्होंने मेरे ख्याल तीन तीन सौ छह सौ, दो सौ पहले था, दो सौ पहले था, तो उसके बाद सौ दिया इन्होंने, तो ये क्या छह सौ का क्या रौला डाल रहे हैं? थोड़ा यार आप भी थोड़ा होमवर्क किया करिए। दो सौ यूनिट पहले से ही माफ है, सौ यूनिट इन्होंने आकर किया, वो वो किया जो चन्नी गवर्नमेंट के टाइम में हमने कैबिनेट में पास किया था। तो वो बातें सारी देखकर उनको करना चाहिए। ठीक है, ये, ये इसके बाद जो हमने स्टार्ट करके गए इन्होंने ओन कर लिया।
ठीक है। रंधावा साहब, एक और अहम बात, अगर हम बात करें कांग्रेस की, मुझे एक चीज बताइए, कांग्रेस किस तरह से अपने आप को खास तौर पर पंजाब में मजबूत कर रही है? एक तरफ है भारत जोड़ो यात्रा है वो चल रही है, लेकिन अगर हम पंजाब की बात करें किस तरह से मजबूत किया जा रहा है कांग्रेस को?
नहीं, आप देखिए कि अभी हमारा ढांचा नवा नया बना है। पहले पीसीसी प्रेसिडेंट बने हैं, सीएलपी के लीडर बने हैं, अब डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटीज बनी हैं, उसके बाद पहले ब्लॉक कांग्रेस कमेटी बने, पीसीसी डेलीगेट बने, तो हमारा तो पूरा ढांचा ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है। कहीं हमारे वाइस प्रेसिडेंट भी काम कर रहे हैं दूसरे सभी जिले में, अब डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है वो प्रेसिडेंट जो है वो टेक ओवर कर रहे हैं और मीटिंग्स करेंगे, तो कांग्रेस का ढांचा पूरा मजबूत है।
अच्छा रंधावा साहब, क्योंकि बात हमेशा अगर जब पंजाब की बात करते हैं, क्योंकि लगातार कयास यही लगा रहे थे कि पंजाब में जो कांग्रेस की गवर्नमेंट है वो रिपीट हो सकती थी, लेकिन कुछ डिफरेंसेस है, यानी इंटरनल रिफ्ट थी, उसकी वजह से सारी चीजें हुई है। अब उन तमाम चीजों को कैसे आगे रिजॉल्व, अब तमाम चीजें क्या बिल्कुल परफेक्ट है, सारी चीजें कोऑर्डिनेशन में हो रही है, सारे लीडर्स है वो पार्टी लाइन पे काम कर रहे हैं?
देखिए, वो फिर वही बात आएगी जैसे भगवंत मान कहता है कि पिछली सरकार, पिछली सरकार, अब पिछला इतिहास तो हम खोलेंगे नहीं। हाईकमांड को भी पता है, हमें भी मालूम है कि क्यों हारी, कैसी हारी, किन किन की इन्होंने स्टेटमेंट्स दी, वो सभी हमें भी मालूम है, लोगों को भी पता है। अब उसको चैप्टर को क्लोज करके फ्यूचर की बात करनी चाहिए। पंजाब कांग्रेस पूरी एकजुट है और कभी आपने देखा है कि कभी हम सब लीडर इकट्ठे बैठते हैं, तो ऐसे तो कभी कांग्रेस पहले जैसे बैठते थे ऐसे कभी बैठी नहीं।
ठीक है,
जितनी सीनियर लीडरशिप है उसमें कोई डिफरेंसेस नहीं है, सभी इकट्ठे बैठकर बात करते हैं।
ठीक है। हाँ, रंधावा साहब, मेरा आखिरी सवाल, बड़ी चर्चाएँ पॉलिटिकल सर्कल में चल रही हैं कि प्रियंका गांधी द्वारा एक संदेश है वो भेजा गया है नवजोत सिंह सिद्धू को, क्या इस तरह की
नहीं, देखिए, संदेश अगर भेजा तो जिस आदमी ने संदेश के बारे में बताया है, किसी ने कहा ही होगा ना, को जो संदेश है फिर आपके पास भी आना चाहिए। तो अब मैं भी कह दूंगा कि मेरे को संदेश आया है किसी और का, तो मैं अगर दिखाऊंगा ही नहीं तो इसका मतलब संदेश है ही नहीं। अगर संदेश भेजा है तो संदेश बाहर आना चाहिए।
अगर संदेश ऐसी पब्लिसिटी करने के लिए कहा गया है तो उनको भी गुरेज करना चाहिए।
नहीं, क्योंकि चर्चा इस तरह की काफी खलबली इसके बाद हो रही है।
बिल्कुल कोई खलबली नहीं है। आपने मेरे मेरे में देखी कोई खलबली? आपने कहाँ देखी खलबली के कोई भाग रहा है, कोई उठ रहा है, कोई इधर जा रहा है? खलबली का मतलब क्या है कि जैसे कोई आ गया भी भाग जो भाग जो। आपने कहाँ देखी है खलबली? अभी तो हमारी परसों मीटिंग हुई थी कांग्रेस भवन में, तो आपने खलबली देखी कहीं? वहीं कोई है? कोई ऐसी कोई बात नहीं है। लीडर आते आते जाते रहते हैं, तो कांग्रेस वहीं की वहीं खड़ी और स्ट्रांग खड़ी है।
यानी अगर कल दिन को नवजोत सिंह सिद्धू को कोई जिम्मेवारी दी जा,
आप मेरी बात सुनिए, नवजोत सिंह सिद्धू अकेला कांग्रेस ही है, इसका मतलब कि आप प्रेस वाले हाइप देते हैं किसी को, तो एक अगर नवजोत सिद्धू इतनी देर कांग्रेस के अगेंस्ट लड़ता रहा तो कांग्रेस मर गई थी? कांग्रेस जिंदा रही थी और सरकार बनाते रहे हम। तो आदमी के साथ कांग्रेस नहीं चलती, आइडियोलॉजी के साथ चलती है। अगर गांधी जी ने कांग्रेस की, नेहरू जी ने की, तो उसके बाद अगर वो चलेंगे तो कांग्रेस खत्म। ये बात आपका क्वेश्चन ही गलत है।
तो ये फिलहाल हमारे साथ रंधावा साहब थे। रंधावा साहब बहुत ही बेबाकी से अपने तमाम तरह के जवाब देते, इसीलिए रंधावा साहब है वो जाने भी जाते, खास तौर पर स्पष्टवादी हैं। फिलहाल अगर हम बात करें, साफ तौर पे कहा गया है कि जो कांग्रेस है पूरी तरह से एकजुट है और आने वाले दिनों में जो स्ट्रक्चर है उसको और ज्यादा रिफाइन है किया जाएगा और कांग्रेस और मजबूती के साथ है लगातार पंजाब और पूरे देश भर में काम करेगी। वीडियो जर्नलिस्ट अमन गुप्ता के साथ ललित शर्मा, चंडीगढ़, आज तक।